नए व्यापार, नए रोजगार और नई सेवाएं। शिकार की आजादी किसे थी? वन कानून लागू होने से पहले जंगलों में या उनके आसपास रहने वाले लोग पक्षियों और कुछ छोटे जानवरों का शिकार करके गुजारा करते थे, जहां उन्हें शिकार के उनके अधिकार से वंचित किया गया, वहीं इसे भारतीय कुलीनों और औपनिवेशिक शासकों के लिए एक खेल के रूप में प्रोत्साहित किया गया। औपनिवेशिक शासकों ने जंगली जानवरों से किसानों की रक्षा करने के बहाने जानवरों का इतना शिकार किया कि वे लगभग पूरी तरह लुप्त हो गए। नए व्यापार, नए रोजगार और नई सेवाएं। जंगलों पर वन विभाग का नियंत्रण स्थापित हो जाने के बाद नए रोजगार के अवसर पैदा हुए। कई समुदाय अपने परंपरागत पेशे छोड़कर वन उत्पादों का व्यापार करने लगे। ये उपनिवेशों की वैश्विक प्रवृत्ति थी। ब्राजील में मुनदुरुकु समुदाय के लोगों ने व्यापारियों को रबड़ की आपूर्ति करने के लिए जंगली रबड़ के वृक्षों से लेटेक्स एकत्र करना प्रारंभ कर दिया। भारत में आदिवासी समुदायों के लिए वन उत्पादों का व्यापार नई बात नहीं थी। आदिवासी समुदायों द्वारा बंजारा आदि घुमंतु समुदायों के माध्यम से व्यापार करना जारी रहा था। हाथियों और दूसरे सामान जैसे खाल, सींग, रेशम के कोए, हाथी दांत, बांस, मसाले, रेशे, घास, गोंद और राल आदि का व्यापार होता था। ब्रिटिश सरकार ने कई बड़ी यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों को विशेष इलाकों में वन उत्पादों के व्यापार की इजारेदारी सौंप दी। स्थानीय लोग इन इलाकों में अपने पशु नहीं चरा सकते या शिकार नहीं कर सकते थे। फलस्वरूप मद्रास प्रेसिडेंसी के कोरावा, कराचा व येरुकुला जैसे अनेक चरवाहे और घुमंतु समुदाय अपनी जीविका से हाथ धो बैठे। उन्हें खराब स्थितियों में कम मजदूरी पर कारखानों, खानों और बागानों में काम करने के लिए मजबूर होना पड़ा।